क्या आप बिलीफ करेंगे कि धर्ती, सूरज और हमारा पूरा सोलर सिस्टेम एक बहुत ही बड़े बबल में कैद है और ऐसा आजकल से नहीं वलकि एक करोर सालों से भी ज्यादा समय से है 12 जनवरी 2022 को नेचर जनरल में पबलिश इस आर्टिकल को देखो इसके अनुसार हारवार्ड यूनिवरसिटी के सेंटर फॉर एस्ट्रो फिजिक्स और स्पेस टेलिसकोप साइन्स इंस्टिडूट के रिसर्चेस ने मिलकर एक 3D मैप बनाया है जो लोकल बबल की एवलूशन आया है कि ये जाइंट बबल आज से 1 करो 40 लाग साल पहले बना था इसका फॉर्मेशन बहुत इकम टाइम इंटर्वेल के अंदर 15 से भी ज्यादा स्टार्स में सूपर नोवा एक्स्प्लोजन होने से हुआ था इन सूपर नोवा एक्स्प्लोजन से निकली गैस और रिडि इसको डिसकफर करने वाले रिसर्चर्स मिलकी वे के सारे अबजेक्ट का एक 3D में बनाने में लगे हुए थे जी ये आ ये स्पेस अब्जर्बिटरी के डेटा को एनलीज करते समय कैथरिन जूकर और उनकी टीम ने पाया कि पिछले एक करो 40 लाग सालों में हमारे सूरज क के अराउन कोई बिन इस्टार का फर्मिशन नहीं हुआ है पर धर्थी के अरां कुछ ऐसे एरियास है जहां पर नए स्टार्स के फर्मिशन के लिए इनफ मैटिरियल अवेलेवल है और वहाँ पर नस्टार के फर्मिशन के सबूत भी देखने को मिलते हैं इसी तरह उन्हे originally इसके अंदर नहीं हुआ करता था और आज से करी 50 लाग साल पहले ही Milky Way के Central Supermassive Black Hole को orbit करते हुए Giant Bubble के अंदर एंटर हुआ था अगर हमारा सूरज हमेशा से इस Bubble का पाट रहा होता तो शायद आज हम existing नहीं कर रहे होते अब जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था कि यह Giant Bubble 15 Supernova Explosion के कारण हुआ था Supernova Explosions अपने आसपास के Space में बहुत destruction करते है और ऐसे में किसी भी life form का exist कर पाना impossible है लेकिन fortunately हमारा सोलर सिस्टेम इस Bubble के अंदर तब घुसा था जब Supernova का dangerous effect खतम हो चुका था Secondly आज के समय यह Bubble हमें दूर Space से आने वाली Supernova Redition से भी रक्षा कर रहा है और सबसे बड़ा coincidence तो यह है कि जब हम इसे discover कर रहे है तब हमारा सूरज इस Bubble के बिलकुल बीच में मौजूद है पर ज़रूरी नहीं कि हर चीज हमारे favor में हो यह Giant Bubble करीब 6.5 km per second की speed से expand कर रहा है Physics के basic principle कहता है कि आयतान बढ़ने से घनत्व कम होती है और यही principle Giant Bubble में भी apply होगा जैसे जैसे यह Bubble बढ़ा होता जाएगा वैसे वैसे इसकी घनत्व और भी कम होती जाएगी और एक दिन ऐसा आएगा जब यह Bubble बस्ट हो जाएगा और इसके अंदर के objects अपनी stability खो बैठेंगे अब अगर आप धर्ती को ऐसी condition में imagine कर रहे हो तो इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हम उस समय तब इन bubbles के अंदर रहेंगे ही नहीं स्पेस में ट्राफल करते समय जैसे हमारी धर्ती बबल में एंटर हुई थी वैसे ही एक दिन इसके बाहर भी निकल जाएगी पर इसका मतलब यह नहीं है कि हम safe zone में पहुँच जाने वाले है लोकल बबल से बाहर निकलते ही धर्ती सूपर नोवा एक्स्प्रोजन की चपेट में आने का खत्रा और भी बढ़ जाएगा आज से करी 35 करोर साल पहले लेट डेवोनियन पिरियेड में एक ऐसी घटना अलरेडी हो चुकी है उस समय किसी सूपर नोवा धमाके से आई radiation burst ने हमारी ozone layer को तबाह कर दिया था इसके सबुद हमें इस period के rock sample में भी दिखाई देते है ozone layer destroy होने से धर्ती की surface पर ultraviolet rays आने लगेगी ये तो आप बच्पन से ही जानते हो पर इसके कारण धर्ती के atmosphere में enter होने वाली cosmic rays भी बढ़ने लगेगी जिनके कारण धर्ती पर बिजली गिरने की घटनाई भी काफी बढ़ जाएगी हमारे जंगल में लगने वाली आग का main reason भी बिजली का गिरना ही होता है मतलब जंगलों के fire cases काफी तेजी से बढ़ जाएंगे और धर्ती पर लाई बहुत ही difficult हो जाएगा बर ये तो करोर साल बाद होगा राइट इसके लिए हम क्यों tension ले दोस्तों आपको बता दू कि हमारे local bubble के अंदर भी कुछ ऐसे areas exist करते है जहां आने वाले भविश्य में supernova धमाका हो सकता है और ये explosion कब और कैसे होगा इसका अंदाजा पहले से ही नहीं लगा जा सकता हम इंसान लंबे समय से ऐसे bubbles के concept को assume कर रहे थे और अब हमें उसके मौजूदगी के बारे में पता चला है पर अब इस field में हमारी research बहुत ही limited है हमें तो ये भी नहीं पता कि धरती पर life की तरह क्या ये bubbles भी पूरे universe में unique है या फिर इस universe में ऐसी infinite bubbles exist करता है हो सकता है कि universe में ऐसे bubbles बहुत ही common हो और हमारा सूरज एक bubble से निकलते ही दूसरे bubble में enter हो जाए पर फिलहल तक हमारे पास इसका कोई proof नहीं है इस पूरे analysis को सुनने के बाद आपके दिमाग में कई सारे सवाल घूम सकते है जैसे कि इन bubbles का formation आखिर कैसे हुआ होगा जब सूरज इस bubble में enter हुआ था तब धरती की condition कैसे change होई होगी और हमारा सूरज कभी इस bubble से बाहर आने वाला है सवाल कैसारे है पर इसका जवाब भविश्य में चिपा है आखिर कैसे supernova explosion यानि कि stars की मौत के event से ऐसे bubble का जन्म होता है जो नए stars का formation करते है ये सोच अपने आप में ही काफी fascinating है and I'm sure आप भी इनके बारे में और जानना चाहते होंगे I hope कि आने वाले सालों में हम local bubbles की study करके इसकी mysteries को decode करेंगे और scientist Milky Way में मौझूद ऐसे और भी bubbles की mapping करने में कामियाब होंगे वैसे आप इसके बारे में क्या सोचते हैं अपनी राए नीचे comment करके ज़रूर बताना और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like और अपने दोस्तों के साथ share करना मत भूलना और अगर हवी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करके notification बिल को on कर दीजिए क्योंकि मैं ऐसी वीडियो हर हफते लाता रहता हूँ तो मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में और हमेशा की तरह थैंक्स पर वाचिंग